देखिए, रसीद कटने के बाद भी अगर संपत्ति में किसी भी प्रकार का farjiwada हो जाता है, कोई व्यक्ति संपत्ति को दूसरे व्यक्ति के हाथों में बेच देता है तो कहीं ना कहीं बड़ी लापरवाही है ये। और अगर आप ऑफलाइन रसीद कटा रहे हैं तो ऑनलाइन हो सकता है आ, कटा रहा हूं तो अभी अगर आपका कट रहा है तो फिलहाल कटा भी लें, और ताकि जो व्यक्ति जमीन खरीदा है, ठीक है, उसके कब्जे में जमीन है, कोई बड़ी बात नहीं है, ताकि आप उसके अगर वो दाखिल खारिज जो है है ना, बेच दिया है, दाखिल खारिज पे आप ऑब्जेक्शन लगा सके, ठीक है, ताकि दाखिल खारिज नहीं करा पाए। और अगर वो दूसरे आदमी के कब्जे में है, ठीक है, तो अभी डिपेंड करता है कि क्या करें। तो सबसे पहले या तो सिविल से जा सकते हैं, सिविल में जा सकते हैं, लेकिन सिविल में जाने से पहले एक बार जितने भी अधिकारी हैं, ठीक है, जमीन संबंधित, राजस्व संबंधित जितना भी, जैसे एसडीएम है, एसडीओ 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 एसडीएम है, उसके अलावा जो अंचल के अधिकारी और थाना प्रभारी है, वहां पे एक बार आवेदन आपको देना चाहिए। देखिए, कब्जा से संबंधित विवाद ज्यादातर अब सिविल न्यायालय को ही एक तरह से देखना है, तो लेकिन फिर भी आप एक बार अधिकारी के पास ऐसा कंप्लेन जरूर करेंगे, इसलिए कि आपके साथ एक farjiwada हुआ है और ये एक तरह से धोखा हो गया कि संपत्ति आपके नाम से और एक इतने लंबे समय से आप संपत्ति का रसीद को कटाते आ रहे हैं, लगान का जो टैक्स दे रहे हैं, फिर वो संपत्ति का registry kaise हो गया। तो एक बड़ा सवाल है, कोई ये ऐसा नहीं है कि registry हो जाना कि वहां पे वेरीफाई नहीं करना कि इसका लैंड का टैक्स कौन पे कर रहा है और वो लिखने वाला व्यक्ति कौन है। तो इस तरह का, हाँ, अगर वो कोई परिवार का लोग है तो वो एक अलग मैटर है, हो गया फिर। लेकिन अगर वो परिवार का लोग नहीं है तो farjiwada में अगर वो व्यक्ति का पता चलेगा तो उस पर जो है एक तरह से कानूनी कार्रवाई जो, तो एक बार आप चाहें तो अधिकारी के पास जो है, इस मजिस्ट्रेट के पास इस केस को फाइल करें और उसके बाद सिविल न्यायालय का सहारा लें। अगला सवाल है कि सर मेरी मदर की जो है वसीयत बनी हुई है 2013 में, रजिस्टर्ड है, यहाँ पे रजिस्टर ऑफिस में, उसमें लिखा है कि मेरे बाद आ, मेरे दोनों लड़कों को मेरी प्रॉपर्टी मिला और मेरी लड़कियों का इसमें कोई हिस्सा नहीं होगा। वसीयत में उनके नाम भी लिखे हुए हैं और मेरी मदर का 2020 में जो है यहाँ पे स्वर्गवास हो गया है। वकील ने कहा कि कानून बदल गया है, वसीयत काम नहीं आएगी, प्रॉपर्टी सभी का नाम आएगी, इसमें क्या होगा? देखिए वसीयत ये यहाँ पे जो है ना, ये वसीयत का कोई कानून कहाँ बदला है। वसीयत पैतृक संपत्ति, अगर देखिए आपकी मदर की अगर सेल्फ एक्वायर प्रॉपर्टी है और रजिस्टर वसीयत किया गया है किया गया है तो कोई नियम नहीं बदलेगा वसीयत करने का। तो किसी को अगर कोई संपत्ति सेल्फ एक्वायर प्रॉपर्टी है, अगर वसीयत में देना चाहे अपना प्रॉपर्टी तो बिल्कुल स्वतंत्र है देने के लिए, लेकिन वो प्रॉपर्टी अगर एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है, मतलब पूर्वज से प्राप्त आपके नाना की संपत्ति है या आपके दादा की संपत्ति है, परदादा की संपत्ति है, तो यहाँ वसीयत काम सही में नहीं करेगा। सवाल है कि सर एक जमीन पर मेरा घर 1965 से पहले से ही है, 1972 में जमीन मालिक ने उस जमीन को बेच दिया, लेकिन अरिया ने यहाँ पे सीलिंग कर जमीन कब्जा कर लिया, अब मेरा रास्ता रोक रहा है। देखिए, अगर जमीन पे घर आपका 1965 से है, ठीक है, वो जो भी कर लिया, जो कब्जा कर लिया वहां पे, लेकिन रास्ता से संबंधित अगर किसी प्रकार का विवाद है और आप लंबे समय से रह रहे हैं, तो उस व्यक्ति के खिलाफ अगर मान लेते हैं कोई रोक रहा है तो आप एसडीएम के पास एक आवेदन दें, या आप अपने से नहीं दे सकते हैं तो किसी वकील को आप कर लें, ताकि वहां पे रास्ता संबंधी जो विवाद है, अगर कोई उसको कब्जा करना चाह रहा है तो उससे संबंधित जो भी समस्या है वहां एक बार आप जो है आवेदन करेंगे, उसके बाद उस पर एक्शन जरूर लिया जाएगा। सवाल है कि सर पैतृक संपत्ति को पिता ने अपने पुत्र वधू को दान पत्र लिख दिया है, तो क्या वह किसी अन्य को यहाँ पे रजिस्ट registry कर सकती है? पैतृक संपत्ति को अगर पिता कर दिए तो मान्य अब नहीं होगा, मान्य नहीं होने वाला है, और वो registry भी कर देगा तो भी वो सही नहीं होगा। ठीक है, फिलहाल हो गया अगर उसके नाम से है तो, लेकिन अगर कोई पैतृक संपत्ति पे जो भी उसका एक तरह अधिकार रखने वाला है, बेटा है, बेटी है, पोता है, जो भी है अधिकार रखने वाला है, तो वो अगर उस पर फाइट करेगा तो ये सारा कुछ जो है दान पत्र जो भी है वो मान्य यहाँ पे नहीं होता होगा। सवाल है कि if title suit is live and injunction petition by civil court can we sell. देखें, इस केस में अगर मान लेते हैं आपका इंजंक्शन पिटीशन भी लगा हुआ है और टाइटल सूट चल रहा है तो आप उसको नहीं बेचें, वो ज़्यादा सही रहेगा। ठीक है, आप मान लेते हैं किसी को ऐसे बेच दिए वो अलग बात है, आप एक थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व कर लिए, लेकिन यहाँ पे कोर्ट के द्वारा आपको इंजंक्शन पिटीशन भी मिला हुआ है तो उस केस में ये परमानेंट स्टे है, और परमानेंट स्टे में अगर आप उसको बेचेंगे तो आगे आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए इसलिए जब तक फैसला नहीं होता है तो इसको ना बेचना ही ज़्यादा सही रहेगा। सवाल है कि सर एक ज़मीन है जो कि पहले यहाँ पे गैर मजरूआ है और मलिक आ, है ना कैसे का था, और उस ज़मीन पर एससी जो है यहाँ पे एस टी एस सी को बसा दिया, उसके नाम से जमाबंदी हो गया था, फिर हम उस एस सी एस टी के कबाला करके वो ज़मीन लिए, म्यूटेशन और दाखिल खारिज नहीं हो रहा है। देखिए, म्यूटेशन और दाखिल खारिज में उसका रीजन बताया जा रहा होगा। दूसरा ये है कि अगर मान लेते हैं वो आप एस सी एस टी से ज़मीन को खरीदते हैं तो उसके लिए परमिशन लिया गया कि नहीं लिया गया, जो नियम है उसको Follow किया गया कि नहीं Follow किया गया। अगर उस नियम को Follow नहीं किया गया तो आपका जो है म्यूटेशन दाखिल खारिज नहीं होगा। लेकिन अभी भी आप अगर प्रयास करेंगे सबसे पहले, ठीक है, और उस व्यक्ति के द्वारा जिससे आपने ज़मीन को खरीदा, इसके लिए आप एक बार जिला अधिकारी के पास जरूर आवेदन करें, ठीक है, और आ, लेकिन यहाँ पे जो जिससे आपने ज़मीन को खरीदा है उसका सपोर्ट अगर आपको मिल मिल रहा है, मतलब ऐसा नहीं कि वो अब आप एक तरह से बेच दिया, अब आप बीच में पड़ना ही नहीं चाह रहा, लेकिन अगर वो सपोर्ट करने के लिए रेडी है तो यहाँ पे हो सकता है कि आपका दाखिल खारिज हो जाए। दूसरा है कि गैर मजरूआ मलिक वो किस टाइप का ज़मीन है, क्या सरकार के ऊपर रोक है, इस कारण आपका दाखिल खारिज नहीं हो रहा है, तो वो डिपेंड करता है उस में। अगर सरकार के द्वारा ही बहुत जगह रोक लगा हुआ है तो आपका दाखिल खारिज नहीं होगा। सवाल है कि सर मेरे पिताजी के नाम पर जो है अधिकार अभिलेख है, जो वर्तमान में अब सरकारी जमीन, उस जमीन को मैं अपने नाम कैसे होगा? देखिए, जो आपके पिताजी के नाम पर जो अधिकार अभिलेख है, जो वर्तमान में अब सरकारी जमीन है, ठीक है, तो उस जमीन को मैं अपने नाम कैसे करें, इस बात को देखें। अगर यानी सरकारी जमीन अगर हो गया है, मान लेते हैं पिताजी के नाम पे आपका अभिलेख है, है ना, और वर्तमान में अब वो सरकारी जमीन अगर है, तो उस केस में सरकार के ऊपर, सरकार के ऊपर जो सरकार वर्तमान में सरकार है उसके ऊपर टाइटल सूट करना होगा और वो दस्तावेज निकालना होगा जिसमें वो संपत्ति आपके पिता के नाम से दर्ज है, और वो ओरिजिनल दस्तावेज वहां देना होगा। उसके बाद ये देखा कि आखिर ये सरकार के नाम से क्यों दर्ज हुआ, किस कारण बस दर्ज हुआ, सभी को जांच करने के बाद वो बिल्कुल आपके नाम से अगर हो जाएगा। यहाँ पे अगर आपका दखल भी बरकरार है, दखल भी आपका अगर बरकरार है तो आपको और ज़्यादा परेशानी नहीं होगी उस संपत्ति को अपने नाम करवाने में। सवाल है कि सर मेरी माँ का ज़मीन है और मेरे भाई की सरकारी नौकरी है, उनकी शादी हो चुकी है और वो आ, हमसे अलग रहते हैं, क्या मेरे माँ को कोई यहाँ पे खर्चा नहीं देता है तो क्या वो ज़मीन में हिस्सा ले सकता है? प्लीज़ हेल्प मी। देखिए, अगर माँ के नाम से ज़मीन है और जो आपका भाई है वो सरकारी मान लेते नौकरी ही करता है, शादी हो गया है, ठीक है, अब अलग भी रहने लगा, जो भी कारण है, तो अगर आपके माँ के द्वारा है ना खर्चा नहीं दे रहा है तो जमीन वो ले सकता है अगर माँ के नाम, माँ के नाम से है। हाँ, माँ अगर वो संपत्ति आपको दे दे है ना, तब नहीं ले सकता। लेकिन अगर किसी कारणवश माँ की मृत्यु हो जाती है, और इसलिए कि अब माँ की मृत्यु हो गई तो अब उसके जो वंशज होंगे उस वंशज का उस संपत्ति में अधिकार होगा, तो उस वंशज में वो भी बेटा शामिल है जो बेटा मान लेते हैं कि आ, माँ का खर्च नहीं उठा रहा था, अलग रह रहा था या कहीं रह रहा था, बहुत दिन से देखने नहीं आ रहा था, बहुत तरह की बातें हैं। लेकिन जब हिस्सा लेने वाली बात है तो वो जो वंशज है, इसलिए कि उनका नाम जो है आपके पिता के साथ जुड़ा हुआ है, माता के साथ जुड़ा हुआ है, तो वो बिल्कुल आसानी से उस संपत्ति में हिस्सा ले सकता है, तब आप कुछ नहीं कर पाएंगे। हाँ, अगर उस माँ की संपत्ति सेल्फ एक्वायर प्रॉपर्टी है, खुद से अर्जित संपत्ति है, खरीदा हुआ उनका संपत्ति है, तो उस केस में वो संपत्ति अगर वो चाहे किसी एक बेटे को देना तो है, तब फिर कोई कुछ नहीं कर पाएगा। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।